हेलो दोस्तों, तो आप सभी का स्वागत है इस चैनल में। ये डिजिटल रुपया आज लॉन्च हो गया है। RBI ने ये लॉन्च किया है पहली नवंबर से। डिजिटल रुपया क्या है? तो डिजिटल रुपया यानी सेंट्रल बैंक Digital currency. ये एक डिजिटल रुपया केंद्रीय बैंक द्वारा जारी किया गया है। करेंसी नोट के एक डिजिटल रूप में इस मुद्रा का उपयोग किया जाएगा। रुपया पैसा एक इलेक्ट्रिक रूप से इसका उपयोग किया जाएगा। लोगों के साथ लेन देन में इससे काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। 2022 का जब बजट पेश हुआ, उस वक्त फाइनेंस मंत्री निर्मला सीतारमन ने घोषणा की थी कि भारतीय रिजर्व बैंक जल्द ही अपनी डिजिटल मुद्रा शुरू करेगा। तो डिजिटल लेन देन में काफ़ी कमी हो जाएगी। डिजिटल मुद्रा होने से सरकार के अंदर पैसे की सारी जानकारी होगी। सरकार की निगाहों से बचना असंभव हो जाएगा, क्योंकि सरकार की नज़र इसके हर पैसे पर होगी कि कहाँ जाता है, कहाँ आता है। अगर देखा जाए तो भविष्य में काफ़ी बेहतर बजट और आर्थिक योजनाएं बनाई जा सकती है। कुछ कुल मिलकर इससे सुरक्षित वातावरण बनाया जा सकता है, क्योंकि ये एक डिजिटल फॉर्म में करेंसी होगी तो ये सब चीज़ें बंद हो जाएगी जो कि फिज़िकली होती है। Digital currency के एक और लाभ है, फटे जले नोट शारीरिक रूप से ये उपस्थित नहीं होंगे, तो ये प्रॉब्लम भी काफ़ी हद तक सोल्व हो जाएगी। एक डिजिटल मुद्रा की जीवन रेखा भौतिक नोट की तुलना में अनिश्चित होगी। RBI के कुछ समय में केंद्रीय बैंक डिजिटल मुद्रा के फ़ायदे नुकसान खोज रहे हैं। इससे चरणबद्ध तरीके से लागू करने की रणनीति पर काम कर रहे हैं।